नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे चैनल dr Nigams Homoeopathy में। आपको इस चैनल में अगर उपयुक्त और आपके यूज़फुल जानकारियाँ मिल रही हैं तो इस चैनल को शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम की, जिसको UTI कहा जाता है, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन। देखिए, UTI जो होते हैं वो कॉमन लेडीज़ में ज़्यादा होते हैं, जेंट्स में कम होते हैं। इसका एनाटॉमिकल रीज़न है। लेडीज़ का यूरेथ्रा बहुत छोटा होता है और उनका जो प्राइवेट पार्ट होता है, उनका जो वजाइना होता है, वो डायरेक्टली एक्सपोज्ड होता है इन्वायरमेंट को। दूसरा, उनको हर मंथ पीरियड्स होते हैं। उस पीरियड्स के दौरान हाइजीन अगर मेंटेन नहीं हो तो UTI होने का डर रहता है। इसलिए पीरियड्स के दौरान सैनिटरी पैड्स का यूज़ करना बहुत ज़रूरी है और प्रॉपर हाइजीन मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। तीसरी बात, लेडीज़ को अपने वजाइना की हाइजीन मेंटेन करने के लिए हमेशा वजाइनल वॉश का यूज़ करना चाहिए और अक्सर फीमेल्स को वजाइनल वॉश करने का तरीका सही नहीं बताया जाता है। मैं आपको आज ही बता देता हूँ। वजाइना को अगर आप ऐसे मान लें तो ये अपर पोर्शन है और ये लोअर पोर्शन है जो रेक्टम की तरफ जाता है आपके। सो वजाइना को वॉश जब आप करेंगे तो अबव डाउनवर्ड्स करेंगे ऐसे, कभी भी बिलो डाउनवर्ड्स नहीं करेंगे। अबव अबव डाउनवर्ड्स करने से फ़ायदा ये होता है कि कभी भी रेक्टम का जो स्टूल का एरिया होता है वहाँ से आप गंदगी को ऊपर नहीं लाएंगे। दूसरा, आप जब भी कभी वजाइनल वॉश करेंगे तो आप बहुत डीप जा कर के सफाई नहीं करेंगे। देखिए, वजाइना का जो डीपर हिस्सा होता है, जो यूट्रस के पास का हिस्सा होता है, वो सेल्फ क्लीनिंग डिवाइस होता है, वो अपने आप ठीक होता है। इनफैक्ट जब आप बहुत डीप जा कर के सफाई करते हैं तो एक्चुअली वो आप इन्फेक्शन वहाँ तक पहुँचा सकते हैं। एक बात। दूसरी बात, पोस्ट मीनोपॉजल फीमेल्स जिनके की मीनोपॉज हो चुका है, उनका वजाइनल ट्रैक्ट ड्राई होने लगता है, जिसकी वजह से उनको इचिंग और चूंकि वजाइनल मेम्ब्रेन थिन हो जाती है तो इन्फेक्शन के चांसेस होते हैं, जो कि कैरी हो जाता है और यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन बार बार क्रिएट करता है। सो, ऐसे में आपको वजाइनल वॉश के साथ साथ कोई ना कोई क्रीम का इस्तेमाल करना चाहिए और सबसे common cream vitamin E cream होती है जो कि मार्केट में मिलती है, आप उसको यूज़ कर सकते हैं। स्टेरॉयड की क्रीम कभी भी मत यूज़ करें। आप होम्योपैथिक क्रीम जैसे कि कैलेंडुला क्रीम या उसका जेल यूज़ कर सकते हैं जो कि बहुत फ़ायदेमंद है आपके लिए। फिर बात आती है कि UTI लेडीज़ में कॉमनली और क्यों होता है? उसका सबसे कॉमन और इम्पोर्टेंट कॉज है अनहेल्दी वॉशरूम्स। बाथरूम में जब लेडीज़ जाती हैं तो क्लोज कांटेक्ट में होती हैं टू द सीट, कमोड से, जिसकी वजह से उनको UTI, अगर गंदगी होगी तो UTI कैरी हो जाता है। सो वॉशरूम को क्लीन रखें, ये बहुत ज़रूरी है। क्लीन वॉशरूम में जाएं और अगर वॉशरूम क्लीन अवेलेबल नहीं है तो अवॉइड करें। आजकल हर जगह मॉल हो गए हैं, मॉल में वॉशरूम क्लीन रहते हैं तो मॉल में भले चले जाएं, लेकिन अदरवाइज़ पब्लिक प्लेसेस में अवॉइड करें। UTI से बचने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, गर्मी भी आ रही है, कि पानी खूब पिएं। अब डॉक्टर बहुत ईजिली कह देता है कि पानी खूब पिएं, लेकिन खूब से मतलब क्या है भाई? कितना पानी पिएं? दस लीटर पी लें क्या? दस लीटर पीने लगेंगे तो किडनी बैठ जाएगी। तो एक्चुअली में दो लीटर से लेकर के पाँच लीटर तक मैक्सिमम होता है। मेरा एवरेज जो मैं पेशेंट्स को बताता हूँ, तीन से चार लीटर पानी डेली होना चाहिए। बहुत गर्मी हो, 45 के आसपास की गर्मी हो तो पाँच लीटर कर दीजिए, बहुत जाड़ा हो तो दो लीटर कर दीजिए, बट चार से पाँच litre is an average daily intake of water. बाकी कुछ हेल्दी चीज़ें होती हैं जो करने से फ़ायदा मिलता है, जैसे कि नारियल का पानी पीना, क्रैनबेरी जूस पीना, पाइनएप्पल जूस पीना। ये तीन जूसेस आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद हैं। साथ ही साथ बार्ले वाटर, बार्ले वाटर अब मिलता नहीं है, उसकी जगह आप जौ चने के सत्तू का घोल पी सकते हैं। ये एक देसी उपाय है, बट मैं आपको बता दूं, जौ चने के चत्तू सत्तू का जो घोल होता है ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट प्रोटीन का सप्लीमेंट होता है, बहुत ही सस्ता होता है और ये बहुत ही अच्छा होता है हमारे यूरिनरी ट्रैक्ट के लिए भी, ये हमारे पेट के लिए भी बहुत अच्छा होता है। सिमिलरली बेल का शरबत, ये हमारे पेट और हमारे यूरिन के सिस्टम, हमारी किडनीज़ के लिए बहुत अच्छा होता है। सो, ये उपाय थे जो UTI के लिए मैंने आपको बताए। मगर UTI होता क्यों है? देखिए, UTI दो मोटे-मोटे भागों में डिवाइड किया गया है, गोनोकॉकल और नॉन गोनोकॉकल। गोनोकॉकल मतलब गोनोरिया वाले डिजीज। गोनोकॉकल जो UTI होगा वो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड होगा। Improper unsafe sex can cause UTI, इसलिए हमेशा सावधान रहें, सेक्स के दौरान कॉन्डोम का इस्तेमाल करें।
फिर बात आती है कि नॉन गोनोकोकल यूरेथ्राइटिस में क्या होता है। ये ज़्यादातर बैक्टीरियल होता है, कुछ केस में फंगल या ईस्ट की वजह से भी हो सकता है। और UTI की पहचान क्या है? सबसे पहली पहचान बाथरूम का बार बार आना। बाथरूम जब जल्दी जल्दी हो तो साथ ही साथ बाथरूम करते समय पेन होने लगना, रुक रुक करके बाथरूम होना, और बाथरूम का कभी कभी कलर चेंज हो जाता है, कभी कभी ब्लड भी आने लगता है, यूरिन में जलन होती है, साथ ही साथ जाड़ा देकर के बुखार आना, और जाड़ा इतनी तेज जैसे कि आपको राइगर्स आ रहे हो, आप कांपने लगे, इतना जाड़ा आने लग जाता है। एलोपैथी में बहुत बढ़िया इलाज है। आप यूरिन के एल्कलाइज़र को पीजिए, जैसे कि अल्कासॉल या यूरोसॉल। इसकी डोज बड़ी सिंपल है, आप चार चम्मच एक कप पानी में मिला करके दिन में तीन बार पीजिए और साथ में एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक शुरू कर दीजिए। पहले यूरिन टेस्ट कराइए, कल्चर सेंसिटिविटी कराइए, सेंसिटिविटी की रिपोर्ट आने में तीन दिन लगते हैं, तब तक आप ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक शुरू कर दीजिए डॉक्टर से पूछ करके। और साथ ही साथ जब सेंसिटिविटी की, कल्चर सेंसिटिविटी की रिपोर्ट आ जाए तो उस रिपोर्ट में जो भी बैक्टीरिया निकला हो और वो जिस दवा से ज़्यादा सेंसिटिव हो वो एंटीबायोटिक शुरू कर दीजिए। यहाँ तक तो एलोपैथी का रोल बहुत ब्यूटीफुल है, मगर जब यूरिन के इन्फेक्शन बार बार होने लगे तब क्या करें? यहाँ पे एलोपैथी फेल हो जाती है और तब Homoeopathy की याद आती है। और मैं आपको ये प्रॉमिस कर सकता हूँ कि रिकरेंट UTI के पेशेंट्स को केवल Homoeopathy ठीक कर सकती है और कोई नहीं ठीक कर सकता, वो भी बिना एंटीबायोटिक खिलाए। एक्यूट UTI को भी Homoeopathy ठीक कर देती है, लेकिन पेशेंट्स को Homoeopathy पे ट्रस्ट नहीं आता है कि एक्यूट डिजीजेस को Homoeopathy ठीक कर सकती है, क्योंकि ये एक मिसकंसेप्शन है लोगों के बीच में कि Homoeopathy धीमे काम करती है। मेरा 27 साल का एक्सपीरियंस Homoeopathy में ये बताता है कि Homoeopathy की दवा अगर सही है तो Homoeopathy बहुत फास्ट काम करती है। अगर if not more fast than allopathy then at least as fast as homeo as fast as allopathy. ये है Homoeopathy की ताकत। मगर रिकरेंट UTI में Homoeopathy से बढ़िया किसी पैथी के पास इलाज नहीं है, क्योंकि हम जब दवा देते हैं तो हम साइकोसोमैटिक बेसिस पे दवा को सेलेक्ट करते हैं, लोकल जो सिम्टम्स हैं उनके हिसाब से दवा सेलेक्ट करते हैं। जैसे कि बाथरूम में जलन आपको बाथरूम से पहले हो रही है, बाथरूम के दौरान हो रही है या बाथरूम के बाद हो रही है। अगर बाथरूम से पहले हो रही है तो दवा अलग, बाथरूम के दौरान हो रही तो दवा अलग, बाथरूम के बाद हो रही है तो दवा अलग। अगर आपकी यूरिन की रिपोर्ट में एल्बुमिन आ रहा है, साथ ही साथ ब्लड आ रहा है, साथ ही साथ पस सेल्स आ रहे हैं, तो स्मॉल मेडिसिन कोपिवा करके अलग हो जाती है। अगर केवल यूरिन के साथ प्रोटीन आ रहा है और पस सेल्स आ रहे हैं, तो दवा अलग हो जाती है, जिसका कि नाम हेलोनिस डोसा है। सो Homoeopathy बहुत ही फाइन डिस्क्रिमिनेटरी साइंस है। इसमें हम इंडिविजुअलाइज करके दवा देते हैं और ये देखते हैं कि UTI का बार बार होना हम लोग बंद कर सकते हैं। इसमें कुछ और स्पेसिफिक दवाएं हैं जो हम लोग यूज़ में लाते हैं, जिनको कि हम लोग नोसोड कहते हैं, जैसे कि ल्यूसाइनम, ल्यूटिकम या सिफलाइनम एंड सबसे इम्पॉर्टेंट मेडोराइनम। ये वो दो दवाइयाँ हैं जो कि तीन दो दवाई हैं जो कि हम लोग यूज़ करते हैं रिकरेंस को ख़त्म करने के लिए जड़ से, और ऐसा हर केस में होते हुए देखते हैं। सो UTI की कॉम्प्रिहेंसिव जो मुझे आपको जांच जो नॉलेज देनी थी वो मैंने इस प्रकार दी कि हम क्या कर सकते हैं, एलोपैथी का यूज़ कहाँ कर सकते हैं। अगर UTI किसी स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम की वजह से हो रहा हो, जैसे कि स्ट्रक्चर हो गया हो, तो यहाँ पे सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है। बट स्ट्रक्चर की सर्जरी के साथ बड़ी प्रॉब्लम है। स्ट्रक्चर की सर्जरी के बाद आपको बार बार बूजी करनी पड़ती है, जिसको कॉमन भाषा में सिलाई कहते हैं, और कभी-कभी सर्जरी दोबारा भी करनी पड़ जाती है या तिबारा भी करनी पड़ जाती है। इस सिनेरियो में भी Homoeopathy का बड़ा भारी रोल है। स्ट्रक्चर्स को अगर छोटे स्ट्रक्चर हैं, टाइट स्ट्रक्चर नहीं है, तो इसको रिमूव करने के लिए भी Homoeopathy में बहुत सारी दवाएं हैं। तीन दवाएं मैं आपको बता सकता हूँ, क्लिमेटिस, स्किराइनम और थायोसिन। सो Homoeopathy का बहुत ब्रॉड रोल है। आने वाले वीडियोस में भी मैं आपको बहुत क्लियर कट Homoeopathy का जो ब्रॉड रोल है डिफरेंट डिजीजेज में वो बताता रहूँगा। अभी के लिए धन्यवाद।